तो NightWatcher की इस एपिसोड की शुरुआत होती है वहीं से जहाँ से पिछला खत्म हुआ था। और जो अजीब सा वुल्फ जैसा क्रिएचर था वो जनरल को मारकर प्रिंसेस को पकड़ लेता है और कहता है चलो यार अटैक पहली बात मैंने तेरी ओर किया ही नहीं था, मैंने एक रैंडम अटैक किया था, लेकिन तू एक पागल आदमी है जो मेरे अटैक के बीच में आकर चोट खा लिया। तो जनरल भी कहता है या नहीं ये सारी प्लानिंग तेरी थी। वो भी कहता है या तू ऐसा कुछ कह सकता है, चलो यार अब ये लड़की मेरे को मिल गई। उतने में बाकी तीनों आते हैं और कहते हैं एक सेकंड भाई तुमने प्रिंसेस को पकड़ लिया। ये भी कहते हैं यस और तुम तीनों की हालत बड़ी ख़राब लग रही है, ऐसा मत बोलो तुम तीनों मिलके एक यांग यान को भी नहीं मार पाए। तो लड़की कहती है अरे यार अगर अकेला यांग यान होता तो मार देते हैं, एक और लड़का आ गया, हालांकि वो हाई लेवल का नहीं था लेकिन उसके पास नाम गोल्डन बॉडी था मॉन्क लोग का, साथ ही में उसके पास अरे कन्फ्यूजियम लोग का कमाल का किताब भी था, वो सब मिलाकर उसने अटैक किया जिसके चक्कर में टिक नहीं पाए। उतने में नकाब हटा के लड़की का चेहरा देख लिया जाता है और ये रियल प्रिंसेस यहाँ पे नहीं है, कहाँ पर है रियल प्रिंसेस जल्दी से बता दें। तो वो भी कहती है I don't know, मुझे नहीं मालूम। ये भी कहती है अरे बच्ची तू नहीं बताएगी, चल कोई बात नहीं, मैं तुझे एक रिवॉर्ड यहाँ पे देती हूँ, किस करके। उसको किस कर लेती है और किस करके उसकी बॉडी का जो भी एनर्जी है ना सब चूस लिया जाता है। तो वो लड़की बेचारी मर जाती है। सारी की सारी नौकरानियाँ एकदम डर जाती है कि प्लीज़ जाने दो मम्मी मुझे डर लग रहा है, कोई तो बचा लो। जो रियल प्रिंसेस है ना वो भी देखती बाप रे ये क्या बात हुई, जब मैंने सुना कि मेरे को जाना है तो मैं डर गई थी कि भाई मैं कभी महल से बाहर नहीं गई, हम कैसे जाऊंगी। और लेकिन जैसे शौक को मैंने देखा तो लगा यार ये तो कोई अपना ही बंदा है, तो भाई थोड़ा मेरे को राहत यहाँ पे मिली। लेकिन रास्ते में मैंने उससे सवाल पूछा था कि प्रिंसेस को बचाने की बारी आएगी तो बचाएगा? उसने बोला था कि नहीं बचाऊंगा, मेरा काम है केस सॉल्व करना, प्रिंसेस मरे तो मरे, मुझे उससे क्या लेना देना। और अभी के लिए सच्ची में मेरी हालत बुरी है, मैं मर भी सकती हूँ और मुझे लगता नहीं है शाओ मुझे बचाने आएगा, क्योंकि उसने तो साफ साफ मना कर दिया है। जनरल भी कहता खबरदार है तुमने प्रिंसेस को कुछ भी यहाँ पे किया तो। तो वो लड़की भी कहती है अरे यार चलो जब तुम नहीं बताओगे ना मैं सारी की सारी ये जो औरतें हैं ना सबका पावर यहाँ पे चूस लेती हूँ, सब ऑटोमेटिक यहाँ पे मरने वाले हैं। तो उतने में एक लड़का आता है इनके टीम का एक और मेंबर और कहता है कि ना ना ये गलत बात है, रुको यार कोई और तरीका यूज़ करना पड़ेगा। तो उसको बोला जाता है भाई तेरा एक तरीका है ना किसी भी बंदे को एनालाइज कर सकता है, तो सारी औरतों को एनालाइज कर, भाई रियल वाली के बारे में मालूम चल जाएगा। वो भी कहता ना ऐसा ना हो पाएगा। तो गोरिल्ला भी कहता मगर क्यों यार, उनमें से किसी ने आर्टिफैक्ट लगा के रखा है। लड़का कहता और नहीं तो क्या, वो कोई छोटी मोटी प्रिंसेस नहीं, इतनी बड़ी प्रिंसेस है, क्या तुम्हें सच्ची में लगता है उसकी बॉडी पे कोई आर्टिफैक्ट नहीं होगा? उसकी बॉडी पे आर्टिफैक्ट है और हम सच्ची में उसके बारे में पता लगा नहीं सकते मेरे एनालाइज के तरीके से। लेकिन एक दूसरा तरीका है, जितने भी औरतें ना सबके कपड़े यहाँ पे उतारो, ऑटोमेटिक मालूम चल जाएगा। तो ये लड़की भी कहती है इनके कपड़े उतारो भैया, सारे कामों के अंदर तो मैं सबसे आगे यहाँ पर हूँ, जाहिर सी बात है एक नॉर्मल लड़की और एक प्रिंसेस अगर दोनों को बिना कपड़ों में देखोगे तो अनुमान लग जाएगा। शाओ क्वेन भी आता है, वो कहते हैं एक नॉर्मल लड़की कांच के बराबर है लेकिन एक प्रिंसेस डायमंड के बराबर रहेगी। तो ये सभी देखते हैं एक सेकेंड ये कौन ज्ञान दे रहा है। तो प्रिंसेस भी देखती है एक सेकेंड ये तो शौक ने ये यहाँ पे क्यों आया? उसने तो बोला भी था कि मैं प्रिंसेस को बचाने पे ध्यान नहीं दूंगा, तो क्या ये मरने के लिए आया है? वो जो स्नेक लड़की थी ना, वो भी कहती हो कहाँ यार तू, मतलब यांग यान किधर है, तू अकेला यहाँ पर आया है, तुझे सच्ची में डर नहीं लगता? पहले भैया दो बंदे थे जिसके चक्कर में हम टिक नहीं पाए, लेकिन अब हम लोग चार हैं, तू इकलौता यहाँ पर है। वो गोरिल्ला भी कहता कौन है ये? तो वो जो था ना अभी स्नेक जैसा क्रिएचर ड्रैगन, वो भी कहता अरे यार ये वही लड़का है जिसके बारे में बोला था हम इसको हरा नहीं पाए थे। तो लड़का भी कहता don't worry, इसके पास क्या ही है, वो किताब ना, वो किताब की एबिलिटी अब जा चुकी है, ज़्यादा टिक नहीं पाएगा। लड़की भी कहती या या अब लगता नहीं हमारे आगे टिक पाएगा, अब तो इसको दो या तीन अटैक में मार डालेंगे। गोरिल्ला भी कहते या या उसको एनालाइज यहाँ पे कर। तो लड़का भी कहता या या let me analyse, हो सकता है कि शायद ये रियल बंदा ना हो, ये क्लोन है जो बस हमारा ध्यान भटकाने के लिए आया होगा। तो वो चेक कर रहा था, उतने में प्रिंसेस कहती शौक पागल है क्या, भाग जाए यहाँ से। और जो बंदा एनालाइज कर रहा था अचानक से उसको झटका यहाँ पे लगता है, चिल्लाने लग जाता है कि मम्मी रे ये क्या हो रहा है, अरे नहीं। तो ये लड़की भी देखती क्या हो गया, या इस बंदे को इतना बड़ा झटका काहे को यहाँ पर लग रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं है वो जो लौंडा है वो थोड़ा स्पेशल यहाँ पर है, या कहीं उसका लेवल तो बड़ा हाई नहीं ना है, क्योंकि जहाँ तक कि मैंने यहाँ पे सुना है ऐसा कोई बंदा जो तुमसे थोड़ा सा ज़्यादा हाई लेवल का है उसको एनालाइज करोगे तुमको झटका लगेगा, और ये बंदा चौथे रैंक का है, यानी इसके ऊपर तीसरा रैंक या दूसरा रैंक, क्या वो शौक है दूसरे रैंक का? ना ना यार उतना तो नहीं हो सकता, अगर इतना होता मुझे कब कब मार डालता। उतने में शौकन कोई एबिलिटी यूज़ करता है और जितनी भी औरतें थी सबको बेहोश कर देता है। गोरिल्ला भी कहता हो तूने उनको बेहोश कर दिया, don't worry अब मेरी बारी आ चुकी है अटैक करने के लिए। गोरिल्ला भी अटैक कर देता है, लड़के को अनुमान लग जाता है कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, भाई गोरिल्ले अटैक ना कर मुसीबत में आ जाएगा। ड्रैगन भी कहता है या या मत कर, तो उन्होंने मना किया, लेकिन गोरिल्ला जब तक लेट हो चुका था शौक ने उसको अपने बड़े हाथों से पकड़ लिया था, जो देखकर वो ड्रैगन भी डाउट में आ जाता है एक सेकंड, वो वो कैसा वो कैसा वो कैसा हाथ है भाई, कुछ समझ यहाँ पे नहीं आ रहा। सामने से अपना जो भी है ना हमारा मेन कटर उसकी पूरा एनर्जी चूस के गोरिल्ला की डेड बॉडी फेंक देता है। अभी ये वही हाथ है जो बहुत पहले धमाके के अंदर से निकला था, अगर आपको याद होगा तो, और ये हमारे शौक वैन के पास ही था, कहीं गया नहीं था, बस शौक वैन ने कभी यूज़ नहीं किया था, आज बड़े दिनों बाद यूज़ कर रहा है। और कहता चलो अगला नंबर तुम्हारा है, तो वो लोग भी कहता अरे भागो, भागने की कोशिश यहाँ पे करते हैं, लेकिन शौक एबिलिटी यूज़ करके उनकी बॉडी फ्रीज कर देता है, भाग नहीं पाते हैं। वो लड़की कहती है कि ना प्लीज़ भाई मैं तुम्हें अपना जिस्म दे दूंगी, लेकिन मुझे मत मारो। शौक वन एक तलवार मारता है और डायरेक्ट उसके माथे के आर पार, और ये चैप्टर यहीं पे खत्म। गलत टाइम पे चैप्टर खत्म कर दिया। और पिछले हफ्ते राइटर ने एक ही चैप्टर डाला और ये हफ्ते भी राइटर ने दो ही चैप्टर यहाँ पे डाला, जबकि हमेशा तीन यहाँ पे डालता था। I don't know क्या हो गया है, राजा की शादी वादी है, I mean writer की शादी वादी है क्या, जो चैप्टर डाल नहीं रहा। देखते हैं, I hope अगले हफ्ते तीनों चैप्टर आ जाए। मिलते किसी और वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।